हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल let me inform में। कोरोना वायरस जिसकी वजह से अब तक 135 लोगों की मौत हो चुकी है और 4000 से ज़्यादा मरीज इस वायरस की वजह से संक्रमित हैं। दुनिया भर में इस बीमारी को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। चीन के वुहान प्रांत से जिस जानलेवा और बेहद खतरनाक कोरोना वायरस की शुरुआत हुई थी, उसने एशियाई देशों के साथ-साथ अब अमेरिका और यूरोप तक के लोगों को अपनी चपेट में लेना शुरू कर दिया है। कोरोना वायरस के तेजी से बढ़ते खौफ को देखते हुए भारत में भी सतर्कता पूरी तरह से बढ़ा दी गई है। अलग-अलग देशों से आने वाले विमान यात्रियों की भी सख्ती से जांच की जा रही है। इन सब के बीच आखिर क्या है कोरोना वायरस, इसके लक्षण, इलाज और बचाव के बारे में आज जानेंगे सब कुछ। तो आइए सबसे पहले देखते हैं क्या है कोरोना वायरस। कोरोना वायरस विषाणुओं का एक बड़ा समूह है जो इंसानों से सामान्य जुकाम से लेकर श्वसन तंत्र की गंभीर समस्या तक पैदा कर सकता है। इसके अलावा कोरोना वायरस से सार्स और मार्स जैसी जानलेवा बीमारियां भी हो सकती हैं। शोध में सामने आया है यह कोरोना वायरस सांपों से इंसानों तक पहुंचा है। सूत्रों के अनुसार सबसे पहले इस वायरस ने समुद्र के आसपास रहने वाले लोगों को अपनी पकड़ में लिया, जिसमें चीन का वुहान शहर भी समुद्र के किनारे है। इस शहर में समुद्री जीव जिंदा भी मिलते हैं और मांस भी मिलता है। यह माना जा रहा है कि इसकी शुरुआत वुहान शहर के एक सी फूड बाजार से हुई है। यह मीट की होलसेल मार्केट, पोल्ट्री फार्म, सांप, चमगादड़ या फार्म एनिमल्स के जरिए ह्यूमंस में आया है। चीन से शुरू हुआ कोरोना वायरस अब धीरे-धीरे चीन के पड़ोसी मुल्कों अमेरिका, तिब्बत, जापान, मंगोलिया और चीन में आए हुए यात्रियों के साथ-साथ विश्व के करीब-करीब देशों में अपने पैर फैला चुका है। तो आइए जानते हैं इस खतरनाक वायरस के लक्षण क्या-क्या हैं। कोरोना वायरस से संक्रमित होने पर सबसे पहले सांस लेने में दिक्कत, गले में दर्द, जुकाम, खांसी और बुखार होता है। यह बुखार फिर नमोनिया का रूप ले लेता है, जिसके बाद किडनी डैमेज हो जाती है, फेफड़े डैमेज हो जाते हैं या फिर हार्ट डैमेज हो जाता है, जिसके कारण व्यक्ति की मृत्यु तक हो जाती है। यह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक बहुत तेजी से फैलता है, इसीलिए इसे लेकर बहुत सावधानी बरती जा रही है। इस वायरस से बचने के उपाय जानते हैं। सबसे पहले अपने हाथ साबुन और पानी या अल्कोहल युक्त हैंड रब से साफ करें। खांसते या छींकते हुए अपनी नाक और मुंह को टिश्यू या रुमाल से ढकें। जिन्हें सर्दी या फ्लू जैसे लक्षण हो उनके साथ करीबी संपर्क बनाने से बचें।
जहां तक संभव हो मीट और अंडा खाने से बचें। अगर खाना ही है तो मीट और अंडे को अच्छे से पकाएं।
वहीं खाओ भाई यार, वहीं मनाओ जाके।
जंगली और खेतों में रहने वाले जानवरों के साथ असुरक्षित संपर्क न बनाएं। अभी तक इस वायरस को रोकने का ना तो कोई इलाज ही है और ना ही कोई टीका दुनिया में बना है, इसीलिए सावधानी बरत कर ही इस जानलेवा बीमारी से बचा जा सकता है। ये वायरस कैंसर से भी ज़्यादा खतरनाक है। इंडिया में अभी तक इसका कोई मामला सामने नहीं आया है। पूरे विश्व में इसके लिए अलर्ट जारी किया गया है, तो सावधानी में ही सुरक्षा है। Thank you.